स्वागत है दोस्तों आज के इस नए video में। तो आज से हम लोग Class 10 Science का पहला चैप्टर जिसका नाम है chemical reaction and equation, इसको हम लोग शुरू करने जा रहे हैं। तो चलिए ये वाला पार्ट जो होगा इसमें Introduction Part होगा कि इस चैप्टर में हम लोग को क्या शुरुआत में पढ़ना है वो हम लोग देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वाले पार्ट को। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं chemical reaction क्या होता है। कोई भी चीज़ अगर हमारे सामने होती है तो वो या तो दो चीज़ होती है, या तो वो फिजिकल चेंज होता है या केमिकल चेंज होता है। जैसे हम लोग प्रीवियस नाइन्थ क्लास में भी हम लोग देखे थे कि कोई भी जो चेंजेस होते हैं हमारे आसपास में वो या तो केमिकल चेंज होता है या तो फिजिकल चेंज होता है। फिजिकल चेंज का पहचान ये हो जाता है कि उसका स्टेट चेंज हो जाता है। जैसे कि वाटर को अगर हम लोग हीट करेंगे तो स्टीम बदल जाता है, उसी तरह से अगर वाटर को अगर हम लोग ठंडा करेंगे तो वो आइस में बदल जाता है। तो उसका नेचर चेंज नहीं होता है, वो उसका स्टेट चेंज हो जाता है। वो सॉलिड से लिक्विड हो जाएगा, लिक्विड से गैस हो जाएगा, इसमें चेंज होता है, इसको हम लोग फिजिकल चेंज कहेंगे। वहीं केमिकल चेंज की बात करें तो वहां पे उसका केमिकल कंपोजिशन चेंज हो जाता है। किसी भी सबस्टांस का उसका केमिकल नेचर ही चेंज हो जाता है, उसको हम लोग केमिकल चेंज कहेंगे। तो यहाँ पे हम लोग chemical reaction की जहां तक हम लोग बात कर रहे हैं, इसमें हम लोग केमिकल चेंज की ही बात करेंगे, ठीक है। जैसे कि इसमें केमिकल चेंज हम हम लोग पहचानेंगे कैसे कि कहाँ पे केमिकल चेंज हो रहा है, तो उसमें तीन चार चीज हैं जिसको हम लोग ध्यान रखेंगे तो उससे हम लोग समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे केमिकल चेंज हो रहा है। और जहां पे भी केमिकल चेंज होता है वहां पे chemical reaction होता है, ठीक है। तो क्या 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 चेंज हो सकता है, तो यहाँ पे चार पॉइंट दिए गए हुए हैं, ए बी सी डी, ये सब चेंजेस यहाँ पे आपको ऑब्जर्व होगी। जैसे कि चेंज इन स्टेट होगा, यहाँ पे स्टेट का चेंज होना का मतलब सॉलिड से लिक्विड होना नहीं होता, मैं भी समझाता हूँ इसका मतलब क्या होता है। चेंज इन स्टेट होना, चेंज इन कलर हो जाना, इवोल्यूशन ऑफ गैस होना, या फिर चेंज इन टेम्परेचर होना। ये चारों चीज अगर कहीं पे दिखती है, ये चारों में से कोई एक दो चीज भी दिखे या चारों के चारों, कोई जरूरी नहीं कि चारों के चारों चीजें दिखेंगी, दो तीन चीज भी दिख सकती है या एक चीज भी दिख सकती है, तो यहाँ पे chemical reaction होता है, ठीक है। अब जैसे केमिकल चेंज इन स्टेट की हम लोग अगर बात करते हैं, जैसे कि हम लोग अगर हम लोग मैग्नीशियम रिबन लेते हैं, ठीक है, मैग्नीशियम रिबन को लेकर अगर उसको हम लोग जलाते हैं तो मैग्नीशियम रिबन तो सॉलिड स्टेट में रहता है, वो जलेगा तो ब्राइट लाइट निकलता है और उसके बाद हीट और लाइट बहुत सारा ज्यादा निकलता है और उसके बाद वो व्हाइट व्हाइट पाउडर में बदल जाता है। तो यहाँ पे मैग्नीशियम जो मेटल था वो तो रिएक्शन होने के बाद, मतलब कि जो बर्निंग के बाद, बर्निंग एक टाइप का chemical reaction हुआ, वहां पे उसके बाद जो उसका जो प्रोडक्ट निकल के आया व्हाइट व्हाइट जो पाउडरी सबस्टांस रहेगा वो तो मैग्नीशियम जैसा नहीं है, उसका जो स्टेट चेंज हो गया। उसी तरह से अगर हम लोग दूध से दही बनाते हैं, जैसे भी दूध जब रहता है तो प्योरली लिक्विड फॉर्म में होता है, लेकिन जब वो दही के फॉर्म में हो जाता है वहां पे भी एक chemical reaction होता है। तो दूध तो एकदम लिक्विड फॉर्म में होता है, लेकिन दही बनने के बाद वो सेमी सॉलिड फॉर्म में हो जाता है, वहां पे उसका स्टेट चेंज होता है। इसी तरह का बहुत सारा एग्जाम्पल है, जैसे कि रस्टिंग ऑफ आयरन होता है, अगर आयरन नेल रख देते हैं बहुत लंबे समय तक अगर रख देते हैं और वहां पे ह्यूमिडिटी है, एयर का पास हो रहा है, तो धीरे धीरे वो उसमें रस्टिंग शुरू हो जाती है, मतलब कि ब्राउनिश ब्राउनिश आप देखने लगते हैं, उसका कलर चेंज, और लंबे समय तक अगर छोड़ देते हैं तो पूरा आयरन रहता ही नहीं, आयरन नेल रहेगा ही नहीं, वो पूरा का पूरा वो पूरा रेडिश ब्राउन कलर का पाउडर जैसा बन जाएगा। तो यहाँ पे उसका स्टेट चेंज हो जा रहा है, ठीक है। उसी तरह से अगर हम लोग बात करें चेंज इन कलर की, तो जहां पे chemical reaction होगा वहां पे चेंज इन कलर भी होगा। अब चेंज इन कलर कैसे होगा, जैसे कि अगर हम लोग एक कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन लेते हैं, जिसमें एक वाटर का वाटर लेते हैं जिसमें कॉपर सल्फेट का क्रिस्टल डाल देंगे, जिसके कारण उसको उसमें डिसॉल्व होने के उसका जो सॉल्यूशन का जो कलर बनेगा वो ब्लूइश कलर का बनेगा। इसमें अब हम लोग अगर आयरन नेल डाल देते हैं तो यहाँ पे chemical reaction होगा और जिसके कारण आयरन सल्फेट बनेगा और कॉपर रिड्यूस हो जाएगा, तो कॉपर नीचे में रेसिड्यू में बच जाएगा और आयरन सल्फेट ग्रीन कलर का होता है, इसलिए कलर चेंज हो जाएगा। यहाँ पे जो सॉल्यूशन का कलर था ब्लू से ग्रीन हो जाएगा। अगर वहीं पे अगर हम कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में अगर हम लोग जिंक डाल देते हैं तो सॉल्यूशन का कलर व्हाइट हो जाएगा। तो इस तरह से हम देखते हैं कि वहां पे कलर का चेंजेस होता है। ज्यादा कोई जरूरी नहीं है कि सारे के सारे रिएक्शन में हो कलर चेंज, कहीं पे होगा कहीं पे नहीं भी हो सकता है, ठीक है। तो ये सब क्राइटेरिया जिसके कारण हम पहचानेंगे यहाँ पे chemical reaction हो रहा है। अब अगला पॉइंट बात करते हैं इवोल्यूशन ऑफ गैस की। जैसे कि हम लोग अगर लकड़ी लेते हैं, उसको अगर हम लोग जलाते हैं, ठीक है, लकड़ी को जला रहे हैं तो वहां पे केमिकल चेंज हो रहा है और उसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलता है, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलता है, इस तरह के गैसेस इवॉल्व होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे गैस का इवोल्यूशन हो जाता है। उसी तरह से अगर दूसरा एग्जांपल अगर हम लोग लेते हैं तो जिंक का ग्रेनुअल्स ले लेंगे और उसके ऊपर हम लोग HCl डालेंगे, एक टेस्ट ट्यूब में जिंक का ग्रेनुअल डाल के उसके ऊपर हम लोग HCl का फ्यू ड्रॉप से गिराएंगे तो उसमें से हाइड्रोजन गैस निकलने लगती है। तो इवोल्यूशन ऑफ गैस भी होना एक तरह का chemical reaction को शो करता है। अब चेंज इन टेम्परेचर की बात करते हैं तो टेम्परेचर वहां पे चेंजेस होगा जहां पे भी chemical reaction होगा, या तो टेम्परेचर उससे बढ़ जाएगा जितना टेम्परेचर, मान लेते हैं रूम टेम्परेचर पर अगर हम कोई रिएक्शन करा रहे हैं, ठीक है, तो वहां पे उसका टेम्परेचर थोड़ा बढ़ जाएगा या फिर थोड़ा टेम्परेचर गिर जाएगा, कुछ भी हो सकता है, ऊपर नीचे हो सकता है। कभी कभी होता है कि कोई चेंज भी नहीं होता, तो ऐसा नहीं कि कभी टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा तो उसमें दूसरा क्राइटेरिया देखा जाएगा, उसमें इवोल्यूशन ऑफ गैस हो रहा है कि नहीं हो रहा है, उसमें चेंज ऑफ कलर हो रहा है कि नहीं, स्टेट चेंज हो रहा है कि नहीं, ये सब चीजें देखी जाएगी। तो मिला जुला के कहने का मतलब ये हो जाता है कि अगर ये चार पॉइंट में से कोई भी एक पॉइंट, दो पॉइंट या चारों के चारों पॉइंट अगर कहीं मिल जाता है तो वहां पे हम लोग उसको कहेंगे कि यहाँ पे केमिकल चेंज हो रहा है। जैसे बर्निंग ऑफ वुड हो गया, ये भी केमिकल चेंज है। उसके बाद हम लोगों का जो फूड डाइजेशन होता है शरीर के अंदर, वो भी एक केमिकल चेंज है। जैसे कि हम लोग ने फूड लिए, वो पेट में गया, अलग अलग टाइप का उसमें एसिड मिला, HCl आता है, उसका उसको ब्रेकडाउन होता है, फिर आगे जाके अलग अलग एंजाइम्स आते हैं, ठीक है, तो एंजाइम सिक्रेट होता है, उसको फर्दर ब्रेकडाउन करते हुए ग्लूकोज की तरफ बनता है। तो जो फूड हम लोग लिए थे उसमें तो ग्लूकोज था, लेकिन अंदर में उसका केमिकल चेंज करा करा कार्बोहाइड्रेट था, कार्बोहाइड्रेट के फॉर्म पे लिया, उसको तोड़ तोड़ के वो ग्लूकोज के फॉर्म में बना, फिर वो शरीर में ऑब्जर्व एब्जॉर्ब हुआ। तो यहाँ पे भी केमिकल चेंज होता है। उसी तरह से रेस्पिरेशन प्रोसेस है, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस है, सब जगह केमिकल चेंज इन्वॉल्व हो रहा है। अब रेस्पिरेशन प्रोसेस है, हम हम लोग ऑक्सीजन इनटेक करते हैं, ठीक है, और जो ऑक्सीजन है वो ब्लड के माध्यम से सीधे सेल्स में हमारे जाता है और वहां पे वहां पे जो ग्लूकोज है उसकी बर्निंग होती है, एनर्जी एटीपी के फॉर्म पे निकलता है और कार्बन डाइऑक्साइड वापस ब्लड के थ्रू और लंग्स के थ्रू वापस बाहर निकलता है, तो इवोल्यूशन ऑफ गैस हो रहा है, ठीक है। और हम लोग का रेस्पिरेशन होता है तो शरीर में हीट, हीटनेस भी आती है तो टेम्परेचर भी बढ़ता है, तो यहाँ पे रेस्पिरेशन भी जो प्रोसेस है वो भी एक तरह का केमिकल चेंज है। उसी तरह से फोटोसिंथेसिस की बात करें, पत्तियां जो है, पेड़ों की पत्तियां, वो सनलाइट से एनर्जी लेती है और वो कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब करके और ऑक्सीजन को बाहर रिलीज करते हैं। तो यहाँ पे भी इवोल्यूशन ऑफ गैस हो रहा है, तो इसके कारण यहाँ पे भी केमिकल चेंज होता है। तो ये सब क्राइटेरिया से हम लोग पकड़ सकते हैं कि यहाँ पे chemical reaction हो रहा है, मतलब कि केमिकल चेंजेस हो रहा है। जहाँ पे भी केमिकल चेंजेस हो रहा है वहां पे chemical reaction होता है, ठीक है। तो इस कारण से हम लोग पकड़ सकते हैं यहाँ पे chemical reaction होता है। यही कंसेप्ट होता है chemical reaction का, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे chemical equation क्या होता है। तो जो भी chemical reaction हो रहा है, अगर उसको हम लोग ऑन पेपर में हम लोग किसी भी तरह से लिखते हैं तो वो जो written form of chemical reaction होता है उसी को हम लोग कहते हैं chemical equation. अगर हम लोग इसके डिफिनेशन की बात करें, खैर इसकी डिफिनेशन तो पूछेगा नहीं, फिर भी अगर एग्जाम्पल के लिए आप हम देख लें तो written form of chemical reaction is known as chemical equation. कोई भी chemical reaction हो रहा है, जैसे मैग्नीशियम रिबन अभी जलने वाला एग्जाम्पल मैंने बताया था chemical reaction में, मैग्नीशियम रिबन लिया, उसको हीट किया तो वो बर्निंग करने लगा, उसका व्हाइट व्हाइट पाउडर जैसा कुछ फॉर्म हो गया मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो ये एक चीज तो chemical reaction हुआ, इसको मैंने हम हमने प्रैक्टिकली देखा, हाँ हो रहा है, ठीक है। लेकिन इसको ऑन पेपर अगर हम लोग लिखते हैं तो उसको हम लोग कहेंगे chemical equation. जैसे मैथमेटिक्स का इक्वेशन आता था ना, एक्स ए, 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 जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता है x square plus b x plus c is equal to zero, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। उसी तरह से chemical equation भी है, जो भी chemical reaction हो रहा है उसको ऑन पेपर अगर हम लोग लिखते हैं किसी भी फॉर्म में, ठीक है, उसको हम लोग कहेंगे chemical equation. अब लिखेंगे कैसे? अब जैसे कि जो पहला स्टेप है लिखने का, जब साइंटिस्ट लोग कोशिश की लिखने का, तो सबसे पहले वर्ड इक्वेशन लिखे। अब वर्ड इक्वेशन कैसे होता है, जैसे कि हम लोगों ने मैग्नीशियम लिया था, उसको ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कराया, यहाँ पे मैग्नीशियम हो गया, यहाँ पे ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कराया और मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया हमारा। तो ये वर्ड इक्वेशन हुआ। अब इसको कैसे कैसे लिखें, जो चीज हमारे पास इनिशियल में था, क्या था, मैग्नीशियम था इनिशियल में, मैग्नीशियम रिबन था और ऑक्सीजन एयर से हम लोग ले रहे थे, ठीक है। तो ये इनिशियल चीज था, इस पूरे चीज को हम लोग कहेंगे रिएक्टेंट। जो शुरुआत में चीज था, रिएक्शन से पहले जो चीज था उसको हम लोग कहेंगे रिएक्टेंट। अब कुछ भी हो सकता है, वो उसको हम लोग कहेंगे रिएक्टेंट। और जो रिएक्शन होने के बाद प्रोडक्ट जब बना तो वो जो चीज बनता है उसको हम लोग कहते हैं प्रोडक्ट। यहाँ पे प्रोडक्ट बना था मैग्नीशियम ऑक्साइड, ठीक है, इसको हम लोग कहेंगे प्रोडक्ट, ठीक है। अब यहाँ पे समझने का है, जो रिएक्टेंट है वो एक हो सकता है, एक से दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, उससे ज्यादा भी हो सकता है, कुछ भी रिएक्शन रिएक्टेंट हो सकता है। जितना चीज रिएक्शन शुरू होने से पहले चीज एग्जिस्टेंस में था उसको हम लोग रिएक्टेंट कहेंगे। रिएक्शन होने के बाद जो जो चीज बना, कोई जरूरी थोड़ी कि एक ही चीज बने, एक से ज्यादा चीज भी बन सकती है, एक बने, दो बने, तीन बने, चार बने, कुछ भी बन सकता है। वो जितने चीजें उन सब चीज को प्रोडक्ट कहेंगे।
ठीक है। तो ये चीज है, जितने सबस्टांस बन के निकलेंगे वो हम लोग प्रोडक्ट कहेंगे। तो ये हो गया वर्ड इक्वेशन। लेकिन अगर हम लोग वर्ड इक्वेशन लिखते हैं तो ये तो बहुत लंबा लंबा इक्वेशन हो जाएगा, इतना लंबा लंबा लिखने के बैठेंगे तो फुर्सत नहीं मिलेगा, ठीक है। तो हम लोग क्या किए, उसको chemical equation को लिखने के लिए हम लोगों ने उपाय लगाया कि उसके फॉर्मूला को लिखते हैं, ठीक है। अब जैसे कि मैग्नीशियम ऑक्साइड जो हमारा हमारा जो पहले मैंने बताया यहाँ पे मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन को रिएक्ट करने के बाद मैग्नीशियम ऑक्साइड बना, ओके। तो यहाँ पे देखिए इसको सिंबल के फॉर्म पे लिखा हुआ है, ठीक है। Mg हो गया, मैग्नीशियम को रिप्रेजेंट कर रहा है, मैग्नीशियम एलिमेंट को, यहाँ पे ऑक्सीजन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, ऑक्सीजन एयर से आया, ठीक है, ओके। और यहाँ पे MgO magnesium oxide बन गया। तो इसके केमिकल फॉर्मूला को हम लोग लिख दिए उसी फॉर्म में, रिएक्टेंट ये पूरा मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन ये रिएक्टेंट हो गया और मैग्नीशियम ऑक्साइड हमारा प्रोडक्ट बन गया, प्लस इसके साथ हीट निकला था, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे हीट भी निकला था, ओके। तो इस फॉर्म पे अगर हम लोग लिखते हैं फॉर्मूला के फॉर्म पे, तो इसको प्रॉपर तरीके से हम लोग कह सकते हैं कि ये chemical equation लिखा हुआ है, ठीक है। उसी तरह से मैंने जिंक वाला एग्जांपल दिया था, तो जिंक ग्रेनुअल ले लिए तो Zn हो गया जिंक का सिंबल, उसके बाद सल्फ्यूरिक एसिड के साथ उसको हम लोग रिएक्ट करा, H two S O four sulphuric acid होता है। तो जिंक प्लस सल्फ्यूरिक एसिड हमारे पास इनिशियल में था, इसलिए जिंक प्लस सल्फ्यूरिक एसिड हम हो गया हमारा रिएक्टेंट, ठीक है। और उसका प्रोडक्ट क्या निकल के आया, जिंक सल्फेट बना और हाइड्रोजन गैस यहाँ पे बाहर निकली, ठीक है। तो ये हमारा zinc sulphate plus hydrogen gas, ये हमारा प्रोडक्ट हो गया। तो रिएक्टेंट प्रोडक्ट आपको समझ में आएगा। लिखने का तरीका हो गया कि जो रिएक्टेंट है उसको सिंबल के फॉर्म में, उसका जो फॉर्मूला होता है उसको रिएक्टेंट में पहले प्लस कर करके लिखेंगे, सिंगल है तो सिंगल लिखेंगे, अगर एक सरीके तो प्लस करके लिखेंगे, उसके बीच में एक तीर का निशान इस तरह का दे देंगे, ठीक है। और उसके बाद जो हमारा प्रोडक्ट बना उसको हम लोग लिखेंगे, ओके। तो ये है एक तरह का chemical equation लिखने का तरीका। अच्छा, एक चीज और देखिए, यहाँ पे आप देखिएगा इस वाले इक्वेशन का मैं बात कर रहा हूँ, तो जिंक का नंबर क्या है, ठीक है, जिंक यहाँ पे एक है। अच्छा, एक चीज और समझ लीजिए, जैसे H2SO4 लिखा हुआ है तो जो भी H है, हाइड्रोजन का सिंबल हो, इसके बाद जो लिखा हुआ है वो उसके एटम को रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ पे H2, H2SO4 whole मिला के सल्फ्यूरिक एसिड हो गया, ओके। H2 इस सल्फ्यूरिक एसिड में हाइड्रोजन के दो एटम है, सल्फर S से सल्फर हो गया, सल्फर यहाँ पे कुछ नहीं लिखा है तो मतलब वन है, तो सल्फर के एक एटम है और ऑक्सीजन के चार एटम है, ठीक है। तो ये ये जो सातों मिला के, मतलब कि हाइड्रोजन के दो, सल्फर के एक और ऑक्सीजन के चार मिला के यहाँ पे हमारे सल्फ्यूरिक एसिड H2SO4 का निर्माण करते हैं, ठीक है। ये हमारा पूरा मिला के H2SO4 का मॉलिक्यूल कहेंगे, ठीक है। इसके बाद जो लिखा हुआ तो हाइड्रोजन दो एटम है, सल्फर एक है, ऑक्सीजन चार है, ओके। अगर यहाँ पे टू लिख देता है कोई, ठीक है, यहाँ पे अगर टू टू लिखता है तो दो molecule of hydrogen hydrochloric acid हो जाए, H2SO4 का दो मॉलिक्यूल्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये अंदाजा जो लेफ्ट साइड में अगर उसके पीछे में लिख देते हैं तो उसके मॉलिक्यूल को रिप्रेजेंट करता है, और किसी भी एलिमेंट के आगे में जो नंबर लिखा हुआ एक दो तीन चार जो भी लिखा हुआ उसके एटम्स को रिप्रेजेंट करता है। उसी तरह से आप यहाँ पे देखिए, जिंक सल्फेट में जिंक एक एटम है, सल्फर एक एटम है और ऑक्सीजन चार एटम मिला के जिंक सल्फेट मिला है। यहाँ पे अगर कुछ नहीं लिखा है बाहर में मतलब कि वन है, वन है तो एक मॉलिक्यूल हुआ। अगर यहाँ पे टू लिख देता तो दो मॉलिक्यूल, तीन लिख देता तो तीन मॉलिक्यूल, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे जो H2 है, यहाँ पे जो H2 देख रहे हैं तो ये हो गया दो एटम ऑफ हाइड्रोजन मिला के हाइड्रोजन मॉलिक्यूल बना, H2 एक हाइड्रोजन मॉलिक्यूल हुआ, इसमें दो एटम ऑफ हाइड्रोजन है, ठीक है। एक मॉलिक्यूल ऑफ हाइड्रोजन में दो एटम ऑफ हाइड्रोजन होते हैं, एटम दो होते हैं, दोनों आपस में जुड़े रहते हैं और वो दोनों मिला के H2 बनते हैं, मतलब वन मॉलिक्यूल ऑफ हाइड्रोजन बनते हैं। तो यहाँ पे कुछ नहीं लिखा हुआ तो वन लिखा हुआ, मतलब कि यहाँ पे एक मॉलिक्यूल ऑफ हाइड्रोजन है। उसी तरह से अच्छा एक चीज और मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा, इसको पहले मैं रिलीज कर लेता हूँ। अब ये इक्वेशन का बात की जाए तो इसमें रिएक्टेंट और product, law of conservation of mass and energy के हिसाब से रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट का नंबर बराबर होना चाहिए। जितना रिएक्टेंट में नंबर ऑफ एटम्स और मॉलिक्यूल्स होंगे उतना ही प्रोडक्ट में भी नंबर ऑफ एटम होने चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे आप काउंट करना शुरू कीजिए, जिंक यहाँ पे जो है वो एक है, राइट साइड में रिएक्टेंट में तो एक है, राइट साइड में अगर आप देखते हैं प्रोडक्ट में तो यहाँ पे भी जिंक एक है, ओके। हाइड्रोजन कितना है, दो है, दो एटम ऑफ हाइड्रोजन है, यहाँ पे भी दो atom of hydrogen, okay. Sulphur एक एटम है यहाँ पे, यहाँ पे भी सल्फर का एक एटम, ओके। यहाँ पे चार एटम ऑफ ऑक्सीजन का है, यहाँ पे भी चार एटम ऑफ, तो ये इस तरह का जो इक्वेशन है, जो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट अगर दोनों बराबर हैं तो यहाँ पे इसको हम लोग बैलेंस्ड chemical equation कहेंगे। तो बैलेंस्ड chemical equation किसको कहेंगे, जिसमें रिएक्टेंट और प्रोडक्ट में नंबर ऑफ एटम सारे एलिमेंट के जो भी एलिमेंट उसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं वो बराबर अगर होते हैं तो उसको बैलेंस्ड chemical equation कहेंगे। अब आता है बात अनबैलेंस्ड chemical equation का। ऊपर वाला इक्वेशन देखिए, या मैग्नीशियम, ये अनबैलेंस्ड है। कैसे अनबैलेंस्ड है अभी समझ में आएगा, पहले रिलेस रिलेस कर लेता हूं मैं यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए मैग्नीशियम कितना है, एक है, एक सिंगल एटम है, ओके। ऑक्सीजन कितना है, दो एटम है, दो एटम है ऑक्सीजन के। अब आइए प्रोडक्ट में मैग्नीशियम कितना है, एक ही है, ऑक्सीजन भी एक ही है। यहाँ पे तो अनबैलेंस्ड हो गया ना, यहाँ पे दो ऑक्सीजन एटम था, यहाँ पे एक हो गया, तो बराबर नहीं है। तो इस तरह का इक्वेशन हो गया, इसको हम लोग कहेंगे अनबैलेंस्ड chemical equation. जबकि ये वाला जो जिंक वाला इक्वेशन था, zinc sulph zinc plus hydrochloric acid वाला, ये बैलेंस था क्योंकि दोनों साइड एटम के नंबर बराबर थी, और यहाँ पे अनबैलेंस्ड है, ठीक है। तो अनबैलेंस्ड है तो अनबैलेंस्ड इक्वेशन अगर कहीं पे लिखा हुआ रहता है तो उसको हम लोग स्केलेटल chemical equation भी बोलते हैं, ठीक है। सबसे पहले अगर कोई chemical equation हमें लिखना है, कोई भी अगर रिएक्शन हमारे सामने हुआ तो उसको सबसे पहले स्केलेटन फॉर्म पे ही लिखते हैं, उसके बाद उसको हम लोग जाके बैलेंस्ड chemical equation लिखते हैं। बैलेंस्ड कैसे करते हैं ये वाला आएगा नेक्स्ट पार्ट में। सबसे पहले इसमें हम लोग को समझना है कि हम लोग स्केलेटन जो chemical equation होगा, मतलब कि अनबैलेंस्ड सिंपली जो रिएक्शन हो रहा है उसको हमको सिंपली लिखना है। अब जैसे कि एक इक्वेशन मैं बताता हूँ यहाँ पे लिखने का, जैसे कि कार्बन है हमारे पास, कोयला है, ठीक है, उसको हम लोग हवा में बर्न किए, कार्बन प्लस O2 हवा से ले लिया और इसका जो रिएक्शन बनेगा CO2 कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे बैलेंस्ड है, कार्बन जो नंबर है वो वन है, इधर भी वन है, ठीक है, ऑक्सीजन का नंबर दो है, यहाँ पे भी दो है, ठीक है। तो ये बैलेंस्ड chemical equation है। बैलेंस्ड है तो अच्छी बात है, लेकिन सबसे पहले अगर कोई इक्वेशन लिखते हैं तो वहां पे हमें जो एलिमेंट और प्रोडक्ट, रिएक्टेंट और प्रोडक्ट इन्वॉल्व हो रहे हैं उसको रिएक्टेंट के जगह पे लिखेंगे प्लस करके, फिर तीर का निशान देके प्रोडक्ट को लिखेंगे, उसके बाद हम लोग बैलेंस करेंगे। बैलेंस कैसे करना है नेक्स्ट पार्ट में आएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग कोई भी chemical equation लिखते हैं। और भी अगर हम लोग chemical equation लिखना चाहें तो जैसे कैल्शियम ऑक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हो गया, इसके साथ अगर हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड को रिएक्ट कराते हैं तो यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट का फॉर्म होता है, C A C O three plus water निकलता है, एच टू ओ, ठीक है। इस तरह का अगर आप इक्वेशन देख रहे हैं तो यहाँ पे देखिए कैल्शियम का नंबर, कैल्शियम का नंबर कितना वन है, यहाँ पे भी वन है, कार्बन कितना वन है, वन है, ठीक है। यहाँ पे ऑक्सीजन कितना है, दो इधर और दो इधर, चार है, तो यहाँ पे तीन इधर और एक इधर, चार है। हाइड्रोजन कितना है, दो है, यहाँ पे भी दो है, ठीक है। इस तरह का इक्वेशन बैलेंस्ड है। और भी chemical equation लिखना है, जो भी रिएक्टेंट है उसको प्रोडक्ट के साथ रिएक्ट जो भी हो रहा है उसको हम लोग ऑन पेपर लिख देते हैं, उसी को हम लोग chemical equation कहते हैं। जैसे कि अल्यूमिनियम ऑक्साइड हो गया, A L two O three plus इसमें एच सी एल के साथ अगर हम लोग रिएक्ट कराते हैं तो यहाँ पे बनेगा aluminium chloride A L C L three plus यहाँ पे हमारा वाटर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये चीज हमारा आ जाता है। अब chemical equation जो हम लोग यहाँ पे लिखे, ठीक है, अब इसमें बहुत चीज अधूरा है। यहाँ पे पहली बात तो ये बैलेंस नहीं है, अल्यूमिनियम यहाँ पे दो है, यहाँ पे सिंगल है, यहाँ पे क्लोरीन सिंगल है, यहाँ पे तीन है, तो ये अनबैलेंस्ड हो गया। तो इस तरह का स्केलेटन chemical equation, कोई जरूरी नहीं है कि अगर हम लोग chemical equation शुरुआत में लिख रहे हैं तो वो बैलेंस ही होके आए, ठीक है। स्केलेटन भी हो सकता है, अगर बैलेंस्ड आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो उसको हम लोग बैलेंस्ड करेंगे, ठीक है। तो इस तरह का जो भी chemical reaction हमारे सामने हो रहा है उसको अगर हम लोग पेपर पर लिखते हैं तो chemical equation कहेंगे। Okay, thank you very much. Video आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।